तो जब भी हम जंगल सफारी के लिए जाते हैं और टाइगर के पगमाग दिखते हैं तो confused हो जाते हैं कि आगे वाले पेरों के पीछे वाले पेरों के या left है या right है या male है या female है तो ये बड़ा simple रहता है टाइगर के जो आगे वाले पेरों के जो निशान होते हैं वो second number पे आता है तो इसको left side का पगमाग बोलते हैं और अगर हम left से right की तरफ जाते हैं और उसका longest toe अगर है वो अगर second number पे आ जाए तो उसको right side of the lake बोलते हैं तीसरा जो तरीका होता है कि यह male है यह female है यह कैसे पहचानते हैं तो यह भी बड़ा simple रहता है कि अगर PMB यानि कि tiger के पगमा का bread और length अगर almost same रहा तो इसको male का पगमा consider किया जाता है हो अगर यह rectangular shape का रहा यानि कि length bread से जादा रही तो इसको female के पगमा consider किया जाता है